इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे one dimensional potential step. Step का मतलब स्टेयर या सीढ़ी। जब हम इसके पोटेंशियल फंक्शन को प्लॉट करते हैं तो एक सीढ़ी या स्टेयर की तरह होता है, इसलिए इसका नाम दे दिया स्टेप। वन डायमेंशनल का मतलब है कि इसका जो पोटेंशियल फंक्शन होगा वो सिर्फ एक ही कोऑर्डिनेट का फंक्शन होगा, तो यहाँ पर वो कोऑर्डिनेट होगा एक्स। चलिए पहले इसे प्लॉट करते हैं और तब उसके बाद आगे सोल्व करते हैं। तो ये एक पोटेंशियल फंक्शन है, यहाँ ये ओरिजिन है x इक्वल टू ज़ीरो, इस तरफ x है, और अगर x ग्रेटर देन ज़ीरो है तब ये पोटेंशियल की value v equal to V zero है, और x लेस देन ज़ीरो पर इस पोटेंशियल की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो है। इसको मैथमेटिकली भी लिख सकते हैं कि v इक्वल टू दो वैल्यू होंगी, क्या क्या, ज़ीरो और वी ज़ीरो. कब ये ज़ीरो तब होगा जब x लेस देन ज़ीरो होगा, और ये वी ज़ीरो तब होगा जब x greater than equal to zero होगा। तो इस तरीके से ये पोटेंशियल फंक्शन है। तो हमारे पास एक पार्टिकल है, यहाँ पर ये इस potential step पर इंसिडेंट है। इस पार्टिकल की कुछ एनर्जी है E, क्योंकि यहाँ पोटेंशियल ज़ीरो है, इसका मतलब जो इसकी एनर्जी है वो सारी की सारी एनर्जी काइनेटिक एनर्जी ही होगी। अब डिपेंड करेगा कि इंसिडेंट जो एनर्जी है वो इस पोटेंशियल वी ज़ीरो से कम है या वी ज़ीरो से ज़्यादा है। तो यहाँ पर इस तरीके से दो केस हो जाते हैं, case first, case second. Case first तब होगा जब हम कहें कि energy E less than V zero है और energy E greater than V zero है, दो केस हो गए। जब इसकी एनर्जी इस पोटेंशियल ज़्यादा होगी तो हम देखते हैं क्लासिकल केस में या जो क्वांटम मैकेनिक्स से पहले हमने फिजिक्स पढ़ी है उस केस में क्या होगा। सपोज इतना ऊंचा पोटेंशियल फंक्शन है और यहाँ पर एक पार्टिकल इंसिडेंट है जिसकी एनर्जी अगर कम है तो वो यहाँ से टकराएगा, वापस आ जाएगा। और अगर इसकी एनर्जी इस पोटेंशियल से ज़्यादा है तब यह पार्टिकल पूरा आगे निकल जाएगा। तो हम अब देखेंगे कि क्वांटम मैकेनिक्स में कैसे होगा। तो हम पूरा डेरिवेशन करने के बाद रिजल्ट देखेंगे। जब इस पार्टिकल की एनर्जी कम होगी तब ये पूरा रिफ्लेक्ट हो जाएगा, इसके रिफ्लेक्ट होने की प्रोबेबिलिटी वन होगी, या कह सकते हैं रिफ्लेक्टेंस वन होगा। और जब इस पार्टिकल की एनर्जी इस पोटेंशियल से ज़्यादा होगी तब इसके रिफ्लेक्ट होने की भी प्रोबेबिलिटी होगी और इसके ट्रांसमिट होने की प्रोबेबिलिटी भी होगी, बट टोटल जो होगा सम वो वन ही होगा, जैसा कि होना भी चाहिए। तो यहाँ हम क्या करेंगे, क्योंकि डेरिवेशन लंबा है इसलिए पार्ट वन यहाँ पर करेंगे, केस वन। तो केस वन इसी वीडियो में करेंगे, यहाँ पर ये वाला केस, और जो केस टू है इसको नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।
तो चूँकि यहाँ पार्टिकल को वेव की तरह लिया हुआ है और पार्टिकल से एसोसिएटेड जो वेव है उसकी गाइडिंग इक्वेशन होती है श्रोडिंगर इक्वेशन, तो पहले श्रोडिंगर इक्वेशन लिखेंगे और वहीं से स्टार्ट करेंगे। तो श्रोडिंगर इक्वेशन लिखते हैं। श्रोडिंगर इक्वेशन ये है del two psi plus two m by h cross square E minus V psi equal to zero. यहाँ चूँकि वन डायमेंशन केस है तो वन डायमेंशन केस के लिए इसे ऐसे लिख सकते हैं हम कि d two psi d x two plus two m by h cross square E minus V psi equal to zero. अब ये दो अलग अलग रीजन के लिए अलग अलग हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर v equal to zero लगाना है और यहाँ पर v equal to V zero लगाना है, तो दो अलग अलग रीजन के लिए लिखेंगे इसे। तो पहला जो रीजन है, या कह सकते हैं कि x लेस देन जीरो के लिए क्या लगेगा, v equal to V zero लगेगा, तो v equal to zero यहाँ लगाते हैं। तो d two psi one d x two plus two m by h cross square E, E यहीं ले लेंगे साई, चूँकि पहला रीजन है इसे साई वन दे दिया नाम, इक्वल टू ज़ीरो। अब दूसरे रीजन के लिए लेते हैं greater than equal to zero पर, तो ये हो जाएगा d two psi two d x two plus twice m E minus V zero h cross square psi one sorry psi two equal to zero. अब देखिए यहाँ पर जो हमने केस लिया था, केस वन हम चूँकि लेके चल रहे हैं, E less than V zero है, तो अगर मैं इस पूरी क्वांटिटी को पॉजिटिव बनाता हूँ तो मुझे वी जीरो माइनस ई लिखना होगा। तो इस इक्वेशन को मैं दोबारा से लिख लेता हूँ कि d two psi two d x two minus twice m V zero minus E upon h cross square psi two equal to zero. अब देखिए ये जो दो इक्वेशन है, ये क्वांटिटी पॉजिटिव क्वांटिटी है, ये जो क्वांटिटी है ये भी एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, इन दोनों को दूसरे कॉन्स्टेंट्स मान लेते हैं, और चूंकि ये पॉजिटिव क्वांटिटी है तो इसलिए किसी का स्क्वायर मानेंगे, तो यहाँ इसे ऐसे लिख देंगे। तो यहाँ इन दोनों इक्वेशन को, ये जो दो इक्वेशन है यहाँ ये और इक्वेशन ये, इन दोनों इक्वेशन को दोबारा से लिखते हैं, इसे के वन स्क्वायर लिख देते हैं और दूसरा जो सर्किल है इसे हम के टू स्क्वायर लिख देते हैं। तो ये हो जाता है d two psi one d x two plus k one square psi one equal to zero, और दूसरी इक्वेशन हो जाएगी T two psi two d x two minus k two square psi two equal to zero. तो एक इक्वेशन को हम कह देते हैं वन इक्वेशन और इक्वेशन टू इक्वेशन। इसमें क्या क्या मान लिया हमने, इसमें हमने माना है कि K one square equal to two M E over h cross square और के टू स्क्वायर हमने माना है कितना, two M V zero minus E upon h cross square. अब देखिए यहाँ पर ये डिफरेंशियल इक्वेशन है, यहाँ पर जो डिफरेंशियल इक्वेशन है इसको सोल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, एक इसका सॉल्यूशन मानेंगे। किस तरीके से, ई रेस टू पावर, तो सॉल्यूशन। तो इन दोनों डिफरेंशियल इक्वेशन को सोल्व करने के लिए हमारे पास सॉल्यूशन कैसा होगा, हम सॉल्यूशन कंसिडर करेंगे e raise to power m x consider करेंगे का सॉल्यूशन। तो फॉर इक्वेशन वन, तो ऐसे सॉल्यूशन कंसिडर करने से हमारे पास क्या आएगी, ऑक्सिलरी इक्वेशन आएगी। ऑक्सिलरी इक्वेशन फर्स्ट के लिए कितनी आएगी, अगर हम ई रेस पर एम एक्स लिखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, m square plus k one square equal to zero या m equal to plus minus I k one. इसका मतलब इस इक्वेशन का सॉल्यूशन कितना हो जाएगा, इसका सॉल्यूशन हो जाएगा तो psi one solution, psi one equal to कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा a e raise power I k one x plus b e raise power minus I k one x. इसी तरीके से दूसरे मानेंगे, e raise power m x consider करेंगे सॉल्यूशन किसके लिए, फॉर इक्वेशन टू, तो ऑक्सिलरी इक्वेशन निकल के आएगी। तो इसके लिए ऑक्सिलरी इक्वेशन कितनी आएगी, इसके लिए ऑक्सिलरी इक्वेशन आएगी m square minus k two square equal to zero या m equal to plus minus k two. तो इसके लिए सॉल्यूशन हो जाएगा psi two equal to c e raise power k two x plus d e raise power minus k two x. अब देखिए यहाँ पर ये जो दो सॉल्यूशन है ये हार्मोनिक सॉल्यूशन है, या कह सकते हैं ये वेव की तरह बिहेव कर रहे हैं, और यहाँ ये जो दो सॉल्यूशन है ये एक्चुअली एक्सपोनेंशियल है। इसमें पहला वाला जो सॉल्यूशन है ये एक्सपोनेंशियली इंक्रीज हो रहा है, जैसे जैसे x की वैल्यू बढ़ेगी ये बढ़ता चला जाएगा, x टेंड्स टू इनफाइनाइट होगा तो ये इनफाइनाइट हो जाएगा। और ये दूसरा जो सॉल्यूशन है ये x के साथ साथ घटता हुआ सॉल्यूशन है। अगर हम अपने पोटेंशियल फंक्शन को ही कंसिडर देखें कहाँ पर है, तो ये x इक्वल टू जीरो से स्टार्ट होकर यहाँ तक ये, तो यहाँ तक जब ये आगे चलेंगे तो ये पहला वाला जो फंक्शन होगा वो इंक्रीज होता चला जाएगा और दूसरा वाला फंक्शन डिक्रीज होता चला जाएगा। तो अगर x टेंड्स टू इन्फिनिटी करें तो e raise to power k two x tends to infinity हो जाएगा, और जो कि किसी भी वेव फंक्शन के लिए होना पॉसिबल नहीं है। तो इनफाइनाइट पे किसी भी वेव फंक्शन की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। इसका मतलब ये जो सॉल्यूशन है, इस या कह सकते हैं सॉल्यूशन का जो फर्स्ट पार्ट है ये एक्सेप्टेबल नहीं है, या कह सकते हैं नॉट एक्सेप्टेबल। तो इसे हम क्या करेंगे, यहाँ पर स्किप कर देंगे और इसका सिर्फ सेकंड पार्ट ही लिखा रहने देंगे। तो ये हम क्या करेंगे, इसे स्किप कर देंगे। तो साई टू इक्वल टू कितना हो जाएगा, तो साई टू इक्वल टू लिख हो जाएगा d e raise power minus k two x. तो इसे कह देंगे ये एक्सेप्टेबल सॉल्यूशन है। तो इसे हमने इक्वेशन दे दिया नाम थ्री और ये इक्वेशन फोर। अब इसमें जो कॉन्स्टेंट्स हैं ए बी और डी, इन्हें हम बाउंड्री कंडीशन यूज करने के बाद निकालेंगे। बाउंड्री कंडीशन क्या होगी, बाउंड्री कंडीशन होगी इस तरफ वेव फंक्शन है साई वन लेफ्ट साइड में और राइट साइड में वेव फंक्शन है साई टू, तो ये x इक्वल टू जीरो पर एक बाउंड्री होगी दोनों वेव फंक्शन की। तो जहाँ पर भी बाउंड्री होगी वहाँ पर वेव फंक्शन और उनका फर्स्ट डेरिवेटिव कंटिन्यूस होना चाहिए। तो हम लिखेंगे कि at x equal to zero psi one should be equal to psi two, तो ऐसे लिख देते हैं x equal to zero x equal to zero. और इसके अलावा क्या होगा, d psi one d x equal to d psi two over d x. तो ये दो बाउंड्री कंडीशन है जो कहाँ पर लगेगी, बाउंड्री पर। बाउंड्री हमारी कहाँ पर है, जहाँ पर दोनों वेव फंक्शन मिल रहे हैं या ये मिल रहे हैं x इक्वल टू जीरो पर। तो पहली बाउंड्री कंडीशन अगर हम लगाते हैं किसमें, इक्वेशन थ्री इक्वेशन फोर में, तो साई वन में x इक्वल टू जीरो रखेंगे तो e raise power zero one, e raise power zero one, तो ये हो जाएगा ए प्लस बी। इसका मतलब पहली वाली बाउंड्री कंडीशन अगर लगाएंगे तो हमारे पास हो जाएगा a plus b left side में। इसके बाद साई टू, साई टू हमारे पास कितना बचा है, d e raise power minus k two x, इसमें एक्स इक्वल टू जीरो रखेंगे तो कितना हो जाएगा, इक्वल टू डी। तो पहली बाउंड्री कंडीशन लगने से हमारे पास इक्वेशन आई है a plus b equal to d. अब दूसरी बाउंड्री कंडीशन लगाते हैं क्या, d psi one by d x. D psi one का मतलब इसका डिफ्रेंशिएशन, तो इसका डिफ्रेंशिएशन कितना हो जाएगा, तो इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो कितना होगा, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये आई के वन यहाँ आ जाएगा, यहाँ माइनस आई के वन आ जाएगा, और उसके बाद क्या करेंगे, जीरो रखेंगे। तो इसका मतलब इसका डिफ्रेंशिएशन अगर करेंगे तो ये आ जाएगा I k one a e raise power I k one x minus I k one b e raise power minus I k one x, और इसके बाद इसमें एक्स इक्वल टू जीरो लगाएंगे, इक्वल टू कितना रखेंगे, minus k two d e raise power minus k two x, और इसमें एक्स इक्वल टू जीरो लगाएंगे। तो जब इसमें एक्स इक्वल टू जीरो लगाएंगे तो e raise power zero one, यहाँ भी e raise power zero one, यहाँ ई की पावर जीरो वन, तो ये कितना हो जाएगा I k one a minus b equal to minus k two d.
तो ये कितना हो जाता है? तो ये हो जाता है A minus B equal to minus K two upon I K one D. इसमें माइनस यहाँ पर है तो इसे माइनस वन को लिख सकता हूँ आई स्क्वायर, तो आई स्क्वायर ऊपर है, आई नीचे है, तो एक, एक आई कैंसिल हो जाएगा, तो इसे मैं लिख सकता हूँ I K two upon K one D. क्या हुआ? ए माइनस बी। अब देखिए दो इक्वेशन आपके पास हैं, A plus B equal to D और A minus B equal to इतने डी। अब इन दोनों इक्वेशन को एक बार ऐड कर देंगे, इनको ऐड कर देंगे इक्वेशंस को, तो एक बार सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो ऐड करने से आ जाएगा two A equal to D plus I K two upon K one D. ये हो जाता है कितना, तो ए इक्वल टू हो जाता है D by two one plus I K two upon K one. इसी तरीके जब इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बी आ जाएगा, तो बी की वैल्यू हो जाएगी D by two one minus I K two upon K one. अब हमारे पास ए और बी की वैल्यू आ गई। हमारे पास ऊपर इक्वेशन थी जो साई वन का सॉल्यूशन था ये, तो ये इक्वेशन थ्री, इसमें ए और बी की वैल्यू ही चाहिए थी हमें, ए बी की वैल्यू डी के टर्म्स में आ गई, तो इस वैल्यू को यहाँ रखेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, साई वन आ जाएगा, तो साई वन लिख देते हैं। तो साई वन हो जाता है कितना, तो psi one equal to A e raise power I K one X. A का मतलब है यहाँ D by two one plus I K two upon K one e raise power I K one X. B, B का मतलब ये है D by two one minus I K two upon K one e raise power I K one X, इसका माइनस का। अब ये साई वन की वैल्यू हमारे पास आ गई है। इसे देखते हैं, ये actually A plus I B है और ये ए माइनस आई बी है, तो इसे हम पोलर फॉर्म में भी लिख सकते हैं। उसको कन्वर्ट करने का तरीका है कि ये दो कांस्टेंट इन्हें दूसरे दो कांस्टेंट के टर्म में रख देंगे। तो हम क्या करेंगे, इन्हें अनदर कांस्टेंट के टर्म्स में रख सकते हैं। तो कैसे कर सकते हैं कि वन इक्वल टू लिख देते हैं हम एफ कॉस फाई, यानी cos theta plus I sine theta के टर्म्स में रखना है, और K two upon K one को रख देते हैं क्या हम एफ साइन फाई। या हमने क्या रखा है एक्चुअली, हमने जो रखा है अगर हम इसको स्क्वायर करके ऐड करेंगे तो आ जाएगा एफ स्क्वायर। इसका मतलब हमने जो रखा है one plus K two square upon K one square equal to F square, और इसको इसको डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा टेन फाइव ये एक्चुअली फाई था, यहाँ पर एंगल तो एक ही होगा तो इसे कर देते हैं ये फाई था। टेन फाई इक्वल टू कितना होगा, के टू अपॉन के वन। तो ये एक तरफ से कन्वर्जन है, ये दूसरी तरफ से कन्वर्जन है। तो साई वन हो जाएगा कितना, डी बाई टू कितना, F cos phi plus I F sine phi e raise power I K one x plus D by two F cos phi minus I F sine phi e raise power minus I K one x. इसको और आगे करते हैं सॉल्व, तो ये हो जाता है equal to D F by two cos phi plus I sine phi. इसको मैं लिख सकता हूँ e raise power I phi e raise power I K one x plus D F by two e raise power minus I phi, क्योंकि ये cos phi minus I sine phi होगा, और e raise power minus I K one x equal to D F by two e raise power I K one x plus phi plus D F by two e raise power minus I K one x plus phi. तो ये हमारे पास साई वन आ जाता है। पीछे जो इक्वेशन थी साई टू भी था हमारे पास, साई टू हमारे पास था कितना, ये था D e raise power minus K two x. तो जहाँ जिसकी ज़रूरत पड़ेगी अभी दोनों फंक्शन को हम यूज कर सकते हैं। इसके बाद देखिए हमने पीछे एक वीडियो में पढ़ा था probability current density. Probability current density कितनी थी, तो ये प्रोबेबिलिटी करंट डेंसिटी हमने पढ़ी थी जे, जे इक्वल टू था कितना, H cross over two I M psi star del psi minus psi del psi star. तो ये प्रोबेबिलिटी करंट डेंसिटी थी। ये अगर वन डायमेंशन केस के लिए लेंगे तो ये वन डायमेंशन जैसा कि यहाँ केस है तो जे हो जाएगा H cross over two I M psi star d psi d x minus psi d psi star, यहाँ साई स्टार है डी एक्स। अब देखिए जो हमारे पास पोटेंशियल फंक्शन था उसमें साई वन इस रीजन में है और साई टू इस रीजन में है। अब यहाँ पर जो फंक्शन है ये दो वेव्स हैं, इसका मतलब ये जो पहला वाला पार्ट है ये एक्चुअली इस तरफ जाने वाली वेव है या इंसिडेंट वेव है, और दूसरा जो पार्ट है ये एक्चुअली क्या है, रिफ्लेक्टेड वेव है।
इसका मतलब क्या हुआ, ये जो पार्ट है इतना हिस्सा, ये एक्चुअली वेव फंक्शन वो है जो इंसिडेंट है, साई आई है इंसिडेंट वेव, और ये जो पार्ट है इतना हिस्सा, ये एक्चुअली क्या है, ये रिफ्लेक्टेड है, साई आर है। ऐसे ही जो प्रोबेबिलिटी करंट डेंसिटी है, ये यहाँ जो प्रोबेबिलिटी करंट डेंसिटी होगी ये इंसिडेंट की वजह से है और ये रिफ्लेक्टेड की वजह से है। तो हमें अगर रिफ्लेक्टेंस निकालना है कि कितना पार्ट रिफ्लेक्ट हुआ, तो हमें इन दोनों को निकालने के बाद इसका रेशियो निकालना होगा। इसका मतलब इन्हें फिर से लिखते हैं। तो हमारे पास क्या क्या आता है कि जो इंसिडेंट है वेव फंक्शन, ये होगा आपका D F by two E raise power I K one x plus phi, और जो रिफ्लेक्टेड हो जाएगा वो आपका हो जाएगा साई आर इक्वल टू हो जाएगा D F by two E raise power minus I K one x plus phi. तो इसी तरीके से अगर मैं इसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लूँ तो साई आई का स्टार ये हो जाता है D star F star upon two E raise power minus I K one x plus phi, और ये साई आर का स्टार ये हो जाता है कितना, D star F star by two E raise power I K one x plus phi. तो यहाँ से जो करंट डेंसिटी है ये भी दो पार्ट के हैं। ये एक्चुअली क्या है, ये पार्ट है जे आई और ये जो पार्ट है ये पार्ट क्या है, जे आर है। इन दोनों का मैग्नीट्यूड मुझे चाहिए। तो एक्चुअली जो माइनस साइन है ये साइन नहीं चाहिए, मुझे मैग्नीट्यूड चाहिए। तो यहाँ जे आई कितना हो जाएगा, तो जे आई हो जाएगा H cross over two I M psi I star D psi I D x. तो ये कितना हो जाता है, D psi I by D x. तो एक्चुअली कितना होगा, ये हो जाएगा equal to H cross over two I M psi I star का मतलब है D star F star by two E raise power minus I K one x plus phi, और इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो कितना आ जाएगा, आई के वन बाहर आ जाएगा। इसका मतलब ये आ जाएगा I K one D F by two E raise power I K one x plus phi. अब देखिए जो ई की power minus I K one x plus phi है यहाँ पर, यहाँ पर है ई की power plus I K one x, तो ये मिला के कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। और डी स्टार एफ स्टार है, ये डी एफ है, इसका मतलब ये डी एफ के मोड का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पर आई के वन भी है, इसका मतलब ये हो जाता है H cross over two I M I K one, और ये टू इंटू टू कितना हो जाएगा, फोर, तो यहाँ फोर भी आ जाएगा, और ये हो जाएगा डी एफ के मॉडुलस का स्क्वायर। इसे फिर से लिख देते हैं, आई से देखिए आई कैंसिल हो गया, तो ये हुआ H cross K one, H cross K one, नीचे टू यहाँ पर है, फोर यहाँ पर है, तो कितना हुआ एट एम।
और डी एफ का स्क्वायर। इसी तरीके से हम क्या निकालते हैं, जे आर निकालते हैं। जे आर ये कितना हुआ, H cross over two I M psi R D psi R D X का स्टार। तो ये क्या है, साई आर लिखेंगे पहले, तो ये होगा H cross over two I M कितना है, D F by two E raise power minus I K one X plus phi. इसके बाद इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे, तो इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो आई के वन बाहर आ जाएगा, तो ये आ गया I K one D F by two, complex conjugate लेंगे, ई रेस पावर कितना I K one X plus phi. अभी जो एक्सपोनेंशियल था इतना यहाँ माइनस है, इतना यहाँ प्लस है, तो ये कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, और ये मोड का स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हो गया H cross I K one upon two I M into four into D F के मोड का स्क्वायर, या कह सकते हैं कितना हुआ H cross K one upon eight M D F के मोड का स्क्वायर। तो यहाँ से देखिए हमारे पास क्या क्या आ गया, इंसिडेंट करंट डेंसिटी और रिफ्लेक्टेड करंट डेंसिटी हमारे पास ये आ गई। अब इससे हम निकालेंगे रिफ्लेक्टेंस कितना है। रिफ्लेक्टेंस मतलब आर, आर होगा कितना, कितना करंट डेंसिटी है रिफ्लेक्टेड की और कितनी करंट डेंसिटी है इंसिडेंट की, बिना साइन के लगाना है, इसका मतलब इसका मॉडुलस लेना है, उसका एम्पलीट्यूड लेना है हमें। तो ये कितना है, ये है आपका जे आर कितना था, ये था H cross K one upon eight M D F के मोड का स्क्वायर, और ये इंटू कितना था, जे आई का अपॉन करके लगाना है, इसका मतलब ये हो जाएगा कितना, H cross K one D F के मॉडुलस का स्क्वायर अपॉन एट एम। चूँकि दोनों चीज़ें सेम हैं तो सारे के सारे कट जाते हैं, तो आर इक्वल टू कितना जाता है, वन आ जाता है। इसका मतलब पार्टिकल पूरे का पूरा जो होगा रिफ्लेक्ट होगा, या कह सकते हैं पार्टिकल के रिफ्लेक्ट होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, वन है। इसी तरीके से ट्रांसमिटेंस अगर निकालें, कितना पार्ट पास हुआ, तो ट्रांसमिटेंस टी, टी हो जाएगा कितना, टोटल वन में से हम क्या घटा देंगे, रिफ्लेक्टेंस घटा देंगे, या कह सकते हैं कितना हुआ, वन माइनस कितना हुआ, वन इक्वल टू जीरो, तो ट्रांसमिटेंस कितना होगा, ये जीरो हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने क्या देखा, हमने किस केस में किया, ये किया है अभी E less than V zero वाला केस किया है। अगर हम E greater than V zero लेंगे तो ये हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।
तो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो यहाँ पर जो क्लासिकल केस था वैसा ही लगभग ये क्या सा था, वैसा ही ये क्वांटम वाला केस था। तो ये इसे यहीं स्टॉप करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि उसके रिफ्लेक्ट होने की प्रोबेबिलिटी भी होगी और उसके ट्रांसमिट होने की प्रोबेबिलिटी होगी, बट टोटल वन होगा। Thank you.